अगर आप लोग भी टॉप 5 32 इंच टीवी की तलाश करते हुए इस वीडियो के अंदर आए हैं, तू यकीन मानिए आप लोगों की तलाश पुरी हुई। क्योंकि इस वीडियो में हम आप लोगों को टॉप 5 32 इंच टीवी इन 2023 का पूरा लिस्ट देने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के अंदर बताए जाने वाले सारे प्रदाक्स का परचिस लिंक आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप सब वहां से परचिस कर स करते हों, तु चलिए विडाउट वेस्टिंग टाइम, वीडियो की शुरुआत करते हैं, हेलो और वेलकम गाइस, लिस्ट के फिफ्ट नंबर पे हैं, सामसिंग 32 इंचेस बॉन देटेन्मेंट सीवीज एल एडी टीवी, ये टीवी हमें ग्लॉसी ब्लाक कलर में और 20W होना चाहिए, इस टीवी का रेजियूशन 1366 x 768 है, इसमें आपको अलग-अलग टाइप के कनेक्शन भी मिल जाते हैं, जैसे की USB, Ethernet, Wi-Fi और HDMI, इसमें हमें 1.5 GB का RAM मेमरी मिलता है, और इसका ओपरेटिंग सिस्टम तीजन है, इस LED टीवी का ग्राफिक्स को प्रोसे हाइपर रेल है, और इसमें DVB-T2 का भी यूस किया गया है, इसके पहले फीचर्स की बात करें तो इस TV मी नेट्फिक्स, प्राइम विडियो, C5, सोनी लेफ, यूट्यूब और हॉट स्टार जैसे इंटरनेट सर्विसेस सपोर्ट होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फीचर यह है कि इसमें आपको Dolby Digital Plus का स्पीकर मिलता है, यानि कि आप 3D साउंड एंजोई कर सकते हो, वो भी 360 डिग्री सिनेमाटिक ऑडियो एक्सपीरियंस के साथ, तीसरा सबसे बड़ा फीचर इसका ब्रांड इंस्टोलेशन है, यानि कि यह TV अगर आप लेते हैं, तो इसका इ वारंटी कार्ड और एक रिमोट कंट्रोल भी मिल जाता है, बात करें इसके वेट के बारे मीटु इसका वेट 3 कीलो 800 ग्राम्स है, वारंटी इसका वान येर्स का मिलता है, प्राइस इसका 14,990 रुपीज है, लिस्ट के फोर्थ नंबर पे है, LG 32-Inches Smart LED TV, यह TV हमें डाक अवेलिबल मिल जाएगा, डाइमेंशन इसका 3.3 x 29.1 x 17.4 cm है, इस LED TV को आपरेट करने के लिए आपका वोल्टेज तू 40 वोल्ट्स और 10 वाट्स होना चाहिए, इस TV का रेजलूशन 1366 x 768 है, इसमें आपको अलग-अलग टाइप के कनेक्शन भी मिल जाते हैं, जैसे की USB, Ethernet, Wi-Fi और HDMI, इसमें हमें 1GB का RAM मेमरी मिलता है, और इसका Operating System Web OS है, इस LED TV का Graphics को Processor, LG Graphic Processor है, और इसमें ATSC Tuner Technology का भी यूज किया गया है, इसके पहले फीचर्स की बात करें तो इस TV में Netflix, Prime Video, Z5, Eros Now, VOOT, अलटबाला जी, Apple TV, YouTube और Disney Plus Hotstar जैसे Internet Services सपोर्ट होते हैं, तीसरा सबसे बड़ा फीचर इसका Brand Installation है, यानि कि ये TV अगर आप लेते हैं, तो इसका Installation Brand खुद कर देंगे, वो भी बिकुल फ्री में, इस LG TV के बॉक्स में आपको LED TV, एक Table Top Stand, एक User Manual, एक Warranty Card, एक Remote Control, और दो बाटरीज भी मिल जाता है, बात करें इसके वेट के बारे मीटू इसका वेट 5 कीलो 100 ग्राम्स है, वारंटी इसका 1 येर्स का मिलता है, प्राइस इसका 13,490 रुपीज है, लिस्ट के थर्ड नंबर पे है, Redmi Android 11 Series Smart LED TV, ये TV हमें ब्लाक कलर मी अवेलिबल मिल जाएगा, Dimensions इसका 3.4 x 28.7 x 18.7 cm है, इस LED TV को आपरेट करने के लिए आपका वोल्टेज 240 वोल्ट और 50 वाट्स होना चाहिए, इस TV का रेजलूशन 1366 x 768 है, इसमें आपको अलग-अलग टाइप के कनेक्शन भी मिल जाते हैं, जैसे की USB, Ethernet, Wi-Fi और HDMI, इसमें हमें 1GB का RAM मेमरी मिलता है, और इसका ओपरेटिंग सिस्टम Android TV 11 है, इस LED TV का ग्राफिक्स को प्रोसेसर, Mali G31, MP2 है, और इसमें NTSC Tuner Technology का भी यूज किया गया है, इसके स्पेशल फीचर्स की बात करें तो इस TV में IMDB इंटेग्रेशन, Kids Mode with Parental Lock, 90 Plus Free Live Channels, Netflix, Prime Video, Disney Plus Hotstar, Android TV 11, Google Assistant, Chromecast Built-in, और YouTube जैसे Internet Services सपोर्ट होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फीचर ये है, कि इसमें आपको Dolby Digital Plus का स्पीकर मिलता है, यानि कि आप 3D साउंड एंजॉई कर सकते हो, वो भी 360 डिग्री सिनेमाटिक आदियो एक्सपीरियंस के साथ, तीसरा सबसे बड़ा फीचर इसका ब्रांड इंस्टोलेशन है, यानि कि ये TV अगर आप लेते हैं, तो इसका इंस्टोलेशन ब्रांड खुद कर देंगे, वो भी बिकुल फ्री में, इस Redmi TV के बॉक्स में आपको LED TV, एक टेबल टॉप स्टांड, एक यूसर मानिवल, एक व वारंटी इसका वान येर्स का मिलता है, प्राइस इसका 13,999 रुपीज है, लिस्ट के सेकिंड नंबर पे हैं, वान प्लस 32 इंचेस वाई सीरी स्मार्ट LED TV, ये TV हमें ब्लैक कलर में अवेलिबल मिल जाएगा, दाइमेंशन इसका 6.5 x 42 x 71.3 cm है, इस LED TV को आपरेट करने के ल और 20W होना चाहिए, इस TV का रेजलूशन 1366 x 768 है, इसमें आपको अलग-अलग टाइप के कनेक्शन भी मिल जाते हैं, जैसे की Bluetooth, USB, Wi-Fi, Ethernet और HDMI, इसमें हमें 1GB का RAM मेमरी मिलता है, और इसका ओपरेटिंग सिस्टम Android है, इस LED TV का ग्राफिक्स को प्रोसेसर मली 470 ट्रिपल क और इसमें PL, DVB-T और DVB-T 2 जैसे चूनर टेक्नोलोजी का भी यूस किया गया है, इसके पहले फीचर्स की बात करें तो इस TV में Netflix, Prime Video और YouTube जैसे Internet Services सपोर्ट होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फीचर ये हैं, कि इसमें आपको Dolby Digital Plus का स्पीकर मिलता है, यानि कि आप 3D साउं इंजोई कर सकते हो, वो भी 360 डिग्री सिनेमाटिक आदियो एक्सपीरियंस के साथ, तीसरा सबसे बड़ा फीचर इसका ब्रांड इंस्टोलेशन है, यानि कि ये TV अगर आप लेते हैं, तो इसका इंस्टोलेशन ब्रांड खुद कर देंगे, वो भी बिकुल फ्री में, इस बात करें इसके वेट के बारे मीटू इसका वेट 3 किलो 500 ग्राम्स है, वारंटी इसका वान येर्स का मिलता है, प्राइस इसका 14,999 रूपीज है, लिस्ट के फॉर्स नंबर पे है, एमाई 32 इंचिस 5 सीरीज LED टीवी, ये टीवी हमें ब्लाक कलर में अवेलिबल मिल जाएग डाइमेंशन इसका 19 x 71.5 x 47 cm है, इस LED टीवी को ओपरेट करने के लिए आपका वोल्टेज टू 40 वोल्ट्स और 50 वाट्स होना चाहिए, इस टीवी का रेजलूशन 1366 x 768 है, इसमें आपको अलद अलग टाइप के कनेक्शन भी मिल जाते हैं, जैसे की ब्लुटूथ, यूस् जलता है, और इसका ओपरेटिंग सिस्टम एंड्रोइड है, और इसमें हमें टोटल टू यूस्पी पोर्ट्स मिलते हैं, इस LED टीवी का ग्राफिक्स को प्रोसेसर मली जी 31, MP2 है, और इसमें NPSC जैसे टूना टेक्नोलोजी का भी यूस किया गया है, इसके स्पेशल फीच प्राइम विडियो, दिजनी प्लस हॉट स्टार और यूट्यूब जैसे इंटनेट सर्विसेस सपोर्ट होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फीचर ये है, कि इसमें आपको डॉल्बी डिजिटल प्लस का स्पीकर मिलता है, यानि कि आप 3D साउंड एंजॉई कर सकते हो, वो भी 360 डिग्री सिनेमाटिक ऑडियो एक्सपीरियंस के साथ, तीसरा सबसे बड़ा फीचर इसका ब्रांड इंस्टोलेशन है, यानि कि ये टीवी अगर आप लेते हैं, तो इसका इंस्टोलेशन ब्रांड खुद कर देंगे, वो भी बिकुल फ्री में, इस MI TV के बॉक्स में आपको LED TV, दो टेबल स्टांड बेस, एक यूसर मानियूल, एक रिमोट कंट्रोल, चार स्क्रूज और दो बाटरीज भी मिल जाता है, बात करें इसके वेट के बारे मीटू इसका वेट 4 किलोग्राम्स है, वारंटी इसका 1 येर्स का मिलता है, प्राइस इसका 12,499 रुपी तो गाइस प्लीज नोट की सारे स्मार्ट LED TV को अगर आपको इंटनेट से यूज करना है, तो आपके घर मी वाइफाइ होना चाहिए, या फिर मॉबाइल होट्सपोट से भी आपका काम हो जाएगा, लेकिन अगर आपके यहां इंटनेट कनेक्शन नहीं है, तो आप इसे आज नोर्मल टीवी की तरह दिस टीवी या फिर केबल से कनेक्ट कर सकते हो, और गाइस अगर आप ब्रांड इंस्टॉलेशन को चूज करते हो, तो प्लीज बॉक्स को ओपन मत करना, जब तक कोई रप्रेजेंटिव आके खुद बॉक्स को ओपन ना करे, दिखाए गए हर एक प्रोड़क्ट का पर्चिस लिंक डिस्क्रुक्शन और कॉमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से पर्चिस कर सकते हो, और अगर विडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या डाउट है, तो आप कॉमेंट करके हमें पूछ सकते हो, थांक्यू